स्वागत है आप लोगों का आपके अपने educational channel home science with Pooja में। और आज हम बात करेंगे ECOLOGICAL THEORY के बारे में, जो कि दी किसने थी? ब्रूनर ने दी थी। चलिए जानते हैं ब्रूनर क्या थे। एक रूसी वैज्ञानिक थे। ब्रूनर क्या थे? एक ब्रूनर क्या थे? एक रूसी वैज्ञानिक थे, रूसी मूल के मनोवैज्ञानिक थे, अमेरिकन। तो ये क्या थे? रूसी मूल के अमेरिकन मनोवैज्ञानिक थे ब्रूनर। ब्रूनर जो थे उन्होंने पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजिकल जो थ्योरी थी इसकी पांच अवस्थाएं बताई। और ये अवस्थाएं जो हैं, ये जो अवस्थाएं हैं इन्होंने पांच बताई और ये अवस्थाएं इन्होंने एक सर्कल के अंदर बताई थी। तो ये दोनों चीज़ें इम्पॉर्टेंट हैं। एक तो ये कि इन्होंने पांच अवस्थाएं बताई और दूसरा ये कि इन्होंने, ये जो पांच अवस्थाएं बताई थी ये किस में बताई थी? इन्होंने पांच अवस्थाएं एक सर्कल में बताई थी। किस में बताई थी? एक सर्कल में। तो ये पांच अवस्थाएं इन्होंने एक सर्कल के अंदर बताई। तो अब देख लेते हैं सर्कल में हम जो है थ्योरी को इस तरह से देखेंगे ताकि आपको अच्छे से रिवाइज भी हो जाएगा अगर आपने पहले से किया हुआ है, और अगर आपने नहीं भी किया हुआ है तो आपको एकदम अच्छे से लर्न हो जाएगा। ब्रूनर की जो थ्योरी थी इन्होंने सर्कल में बताई थी। पहला जो था इन्होंने अंदर से लेके ऊपर तक की थ्योरी जो है बताई थी। मतलब इनकी जो थ्योरी है माइक्रो, मीशो, एक्सो, मैक्रो और क्रोनो, एक एक करके इसके बारे में हम जानेंगे। मैक्रो, मैक्रो या माइक्रो जो है उसका मतलब होता है सीधे संबंधी। आप इसको इस तरह से याद कर सकते हैं कि माइक्रो से संबंध क्या, सबसे छोटा, माइक्रो का मतलब क्या ही क्या होता है, सबसे छोटा। तो बच्चे का संबंध सबसे पहले किससे होता है? उसके माता-पिता से। आगे की क्लास में हम इसे और अच्छे से विस्तृत में समझेंगे। अभी आप जानिए माइक्रो का मतलब जो सीधे संबंधी होते हैं, जिससे बच्चा डायरेक्ट जुड़ा हुआ रहता है, जिससे बच्चा क्या रहता है, डायरेक्ट जुड़ा हुआ रहता है। तो ये सीधे संबंधी जो हैं ये बच्चे के कौन से संबंधी हो गए? माइक्रो। मैशो, मैशो के <coughs> सॉरी, मैशो के अंदर माइक्रो और माइक्रो ये दोनों चीज़ें आ जाएंगी। माइक्रो यानी बच्चे के साथ जो माता-पिता हैं वो, और माता-पिता के भी जैसे कि बच्चे की मम्मी है, उसके नाना नानी हैं, दादा दादी हैं, तो इन दोनों का रिलेशन जो है वो किस में आ जाएगा? आपके मैशो के अंदर। किस में आ जाएगा? आपके मैशो के अंदर। एक्सो, एक्सो का मतलब होता है इनडायरेक्ट रिलेशन। जैसे कि माता पिता हैं, इनडायरेक्ट यानी ये डायरेक्ट जो है संबंधित नहीं है बच्चे से, लेकिन एक्सो में बच्चे के वो रिलेशंस आ जाते हैं जो कि माता पिता से जुड़े हुए हैं, लेकिन बच्चे से इनडायरेक्ट, बच्चा और माँ, माता पिता दोनों से ही इनडायरेक्ट जुड़े हुए हैं। जैसे कि बच्चा जो है उसके माता पिता हैं, मम्मी कहीं जॉब में लगी हुई है तो वहाँ के जो कलीग हैं मम्मी पापा के, वो बच्चे से जुड़े हुए रहेंगे। तो वो चीज़ें किसमें आ जाएँगी आपकी एक्सो में। मैक्रो मैक्रो बच्चा जहाँ रह रहा है वहाँ के रिचुअल्स वगैरह हैं, वहाँ की संस्कृति कैसी है, बच्चा कौन से समाज में है, हिंदू समाज में है, मुस्लिम समाज में है, वो चीज़ें आपकी मैक्रो में आ जाएँगी। इसके बाद में आपका क्या है, क्रोनो। क्रोनो का मतलब होता है समय चक्र। जैसा एग्जाम्पल मैं आपको बताऊंगी, समय चक्र मतलब एक समय चक्र ऐसा आता है जिससे कि सभी लोग इफ़ेक्टिव होते हैं। जब बच्चे के, बच्चा भी इफ़ेक्टिव होता है, इफ़ेक्ट करता है, उससे प्रभावित होता है, साथ ही उसके माता पिता भी प्रभावित होते हैं। तो नेक्स्ट जो अब आगे हम देख लेते हैं, इसे एकदम अच्छे से जो है विस्तृत रूप में पढ़ पहले हमने माइक्रो के बारे में देखा था, जिसमें कि क्या था, बच्चा जो है डायरेक्ट जुड़ा हुआ था, बच्चों के, बच्चे के डायरेक्ट रिलेशन। इसमें कौन-कौन आ जाएगा, बच्चे के माता-पिता, ये लोग इसके अंतर्गत आ जाएंगे। बच्चे के माता-पिता हैं, बहन भाई हैं, ये सारे किस में आ जाएंगे, डायरेक्ट रिलेशन में। मैक्रो, मैशो, माइक्रो हमने देख लिया। मैशो का मतलब होता है माइक्रो प्लस माइक्रो, जैसे कि बच्चा है, माता-पिता हैं, उसके माता-पिता प्लस दादा दादी, तो ये सारे किस में आ जाएंगे, मैशो में आ जाएंगे। एक्सो, एक्सो के अंदर जो है, आपको थोड़ा ठीक नहीं दिख रहा होगा, ठीक से इसको फोकस कर दें। हम्म। एक्सो, एक्सो में जो क्या आता है, सामाजिक संबंध। सामाजिक संबंध माता पिता की नौकरी से, जो सामाजिक संबंध है, जैसे कि आस पड़ोस है, सामाजिक संबंध में क्या आ जाएगा, आस पड़ोस, आस पड़ोस जो कि बच्चे से डायरेक्ट नहीं जुड़े हुए, इनडायरेक्ट जुड़े हुए हैं। साथ ही बच्चे के माता पिता हैं, जो कलीग वगैरह, जो मैंने आपको अभी बताया था कि बच्चे के माता पिता के कलीग हैं या बॉस हैं, वो बच्चे से इनडायरेक्टली जुड़े रहते हैं, तो वो किस में आ जाएंगे, एक्सो में। अब हम बात कर लेते हैं माइक्रो के बारे में, मैक्रो के बारे में। मैक्रो जो है, मैक्रो में क्या आ जाएगा, बच्चे के आस पड़ोस है, रिचुअल्स हैं, मतलब बच्चा कौन सी संस्कृति से। मैक्रो में क्या आ जाएगा, बच्चों के आस पड़ोस है, रिचुअल है, रिचुअल यानी जो संस्कृति, किस संस्कृति से जुड़ा हुआ है बच्चा, हिंदू है, हिंदू है या मुस्लिम है, मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम जिससे भी जुड़ा हुआ है वो चीज़ें क्या आ जाएंगी, इसके अंतर्गत आ जाएंगी। क्रोनो यानी क्रोनोलॉजी। क्रोनोलॉजी जो है हम वैसे भी पढ़ते हैं, जब हम करंट अफेयर पढ़ते हैं तो उसमें हम, आपने सुना होगा क्रोनोलॉजी अलग अलग मंथ की आती है। तो क्रोनो का मतलब ही क्या होता है, समय चक्र। एक ऐसा समय चक्र आता है जो कि बच्चे को प्रभावित करता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कोरोना। कोरोना में क्या था, बच्चा क्या हुआ था, प्रभावित हुआ था। क्यों? क्योंकि बच्चे, कई सारे माता पिता जो थे उनकी नौकरी छूट गई थी। क्या हुआ था, नौकरी छूट गई थी। नौकरी क्या हुई थी, छूट गई थी। तो उसका इफ़ेक्ट किस पर पड़ा, बच्चे के ऊपर। तो क्रोनोलॉजी जो है समय चक्र होता है जो कि कुछ समय के लिए होता है। ये क्या होता है, एक निश्चित समय के लिए होता है, कुछ समय के लिए होता है, हमेशा नहीं रहता है। तो ये जो क्रोनोलॉजी होती है, क्रोनोलॉजी ये क्या होती है, अनिश्चित होती है, अनिश्चित समय के लिए। ये हमेशा नहीं रहती है, एक समय होता है तब तक ही रहती है और उसके बाद में ये ख़त्म हो जाती है। तो हमने आज जो है BRUNO का ECOLOGICAL सिद्धांत सीखा और उम्मीद है आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आया होगा और आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा इसका। आ, हमने इसके एक बार और आ, इसको देख लेते हैं कि हमने क्या-क्या देखा। तो पहले हमने क्या देखा था, क्या देखा था, ECOLOGICAL THEORY किसने दी थी, BRUNO ने दी थी। किसने दी थी, BRUNO ने दी थी। ब्रूनर जो थे, BRUNO या ब्रूनर बोलते हैं इनको, ये रूसी मूल के अमेरिकन विज्ञानी थे। ये पूछा नहीं जाता है, ये पूछा जाता है कि पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजिकल जो तंत्र है या जो थ्योरी है ये कितनी अवस्थाओं में विभक्त की गई है BRUNO के द्वारा। तो कितने में की गई है, पाँच में की गई है। और कौन, इन्होंने किस में दिया अपना, सर्कल के अंदर दिया था। किस में दिया था, ये सर्कल के अंदर, बाहर से अंदर की ओर दिया था इन्होंने। पहला इनका क्या था, पहला इनका था माइक्रो, फिर मेसो, एक्सो, मैक्रो और क्रोनो। तो ये पांच हो गए, one two three four five, five हो गए। माइक्रो का मतलब था जो डायरेक्ट संबंधित है, जैसे माता पिता, बहन भाई। मैशो यानी माइक्रो प्लस माइक्रो, माता पिता के दा, माता पिता के मम्मी पापा हैं वो उनसे जुड़ेंगे। एक्सो, एक्सो का मतलब होता है जिससे वो बच्चा जो है इनडायरेक्ट जुड़ा हुआ है, बच्चे माता पिता जहाँ रह रहे हैं वहाँ का आस पड़ोस कैसा है, वहाँ की नौकरी वगैरह वो सब चीज़ें। मैक्रो का मतलब होता है रिचुअल, बच्चा कौन सी संस्कृति से है, हिंदू है, मुस्लिम है, सिख है, ईसाई है, तो वो जो रिचुअल उससे फॉलो करने पड़ रहे हैं तो वो सब चीज़ें किस में आ जाएंगी, मैक्रो में। बच्चा अगर हिंदू है तो उसे मंदिर जाना है, रिचुअल है ये। अगर वो गिरज, अगर वो मुस्लिम है तो उसे कहाँ जाना पड़ रहा है, मस्जिद जा रहा है वो, तो ये सब किसमें आ जाएँगे, मैक्रो में। क्रोनो का मतलब होता है क्रोनोलॉजी, यानी कि समय चक्र। एक समय चक्र होता है और ये निश्चित नहीं होता, कुछ समय के लिए होता है और ये जो है बच्चे को प्रभावित करता है। तो आपको ये जो वीडियो है अच्छे से समझ में आई होगी और अगर आपको ये अच्छे से समझ में आ रही है और आप चाहते हैं इसी तरह की और भी Home Science से रिलेटेड क्लास मैं लेकर आऊँ तो आप इस चैनल से ज़रूर जुड़ जाएं और आपके साथ के जो जितने भी लोग तैयारी कर रहे हैं फर्स्ट ग्रेड की, उनको भी यह इस चैनल के बारे में ज़रूर बताएं। तो आज की क्लास में इतना ही। Thank you so much.